यूवक का किर्णाप कर मारपीट करने वाले चार आरोपी गिरफतार अंबा माता थाना शेत्र में यूवक को नंगन करके पीटने के मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को किया गिरफतार आरोपियों ने पेड़ित का किर्णाप कर उतरवाये थे कपड़े दरसल तीलक नगर सेक्टर 3 निवासी कुशार्क चमपावत ने अंबा माता थाना में रिपोर्ट दी थी कि वह इवेंट मैनेजमेंट में काम करता है आरोपी साहिल हुसेन ने कुशार्क को 27 मार्च को फोन कर मला तलाई में काम करने के भाने बुलाया था वह रात 11 बजे वहाँ पहुचा जा साहिल के साथ फरान अंसारी, मोईन और खातिम शेक भी था खुशार्क का आरोप है कि आरोपियों ने पहले उसका मोबाइल सीना फिर जबरन कार में बठा कर अच्सी फिर रोट के पिछले सुनसान जगे पर लेकर गए वहाँ मोईन ने गरदन पर तलवार रखकर कहा कि तुम लोगों ने हमें नीचा दिखाया तुझे मार कर बदला लेंगे फरान ने पिस्तॉल दिखा कर धमकाया और कपड़े खोलने को मजबूर किया फिर मार पीट की और वीडियो भी बनाया शोर मचाने पर कुछ लोग माँ पहुचे जिने देखकर आरोपी फरार हो गए खुशार का आरोप है कि उसकी फरान और साहिल से कभी कोई बात नहीं हुई अब दोनों उसे वाटसप कॉल करके धमका रहे हैं पीडित की रिपोर्ट पर पलिस ने मामला दर्च कर जाच शुरू की जिस पर पलिस ने चारो आरोपी फरान मौमध, अंसारी, साहिल हुसैन, मुईदिन और खादिम हुसैन शेक को गिरफतार किया है पुलिस का मानना है कि प्रात्मिक रूप से मामला आपसी रंजिश्का लग रहा है फिलाल मामले में अग्रीम अनुसान दान जारी है